हूं कि आपके मंच पर अब तक पुलवामा पर बहस नहीं हुई क्योंकि सरकार चाहती है बहस ना हो।
हाँ।
ठीक है?
आपने सवाल पूछा है ना, जवाब ले लीजिए।
मैंने बिल्कुल मैंने पांच एक हफ्ते से कहा है और मैं मैं दावे के साथ कह सकता हूं अगले एक महीने तक कोई भी चैनल पुलवामा पर प्रधानमंत्री से, से जो सवाल पूछा गया है, जो मैं नहीं पूछ रहा, शहीद सैनिकों के परिवार पूछ रहे हैं, कोई चैनल उस पर बहस नहीं करेगा, संसद में बहस नहीं होगी। ताकत है।
घनश्याम जी, क्या तथ्य है आपके पास जिससे आप ये साबित कर सकें जो सत्यपाल मलिक ने आरोप लगाए हैं वो सही है?
सत्यपाल मलिक तत्कालीन गवर्नर थे ना, बता रहा बता रहा मेरे मेरे ख्याल से ये सवाल मैं
मैं आपसे पूछ रही हूँ आपके पास क्या तथ्य है, क्योंकि आप मीडिया को चुनौती दे रहे हैं। अगर आपके पास तथ्य है, मैं आपको चुनौती देती हूँ, दिखाइए। चार घंटे बहस करेंगे।
शहीद के परिवार पूछ रहे हैं, शहीद के परिवार पूछ रहे हैं, ये बताइए शहीद के परिवार, शहीद के परिवार पूछ रहे हैं, शहीद के परिवार पूछ रहे हैं।
मैं कहती हूँ चार घंटे बहस करेंगे।
और अगर अगर आप में हिम्मत है तो बहस कीजिए, अगर हिम्मत है तो बहस कीजिए, अगर अगर।
मैं कहती हूँ चार घंटे बहस करेंगे, आप सबूत दिखाइए।
दोस्तों, Anjana Om Kashyap की एक डिबेट इस समय सोशल मीडिया पर वायरल है। दोस्तों, वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि सपा प्रवक्ता घनश्याम तिवारी ने डिबेट में Anjana Om Kashyap से पूछा सवाल, आपके मंच पर अब तक पुलवामा पर बहस नहीं हुई क्योंकि सरकार चाहती है कि बहस ना हो। और दोस्तों, वहीं उन्होंने आगे कहा, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अगले एक महीने तक इस पर कोई भी न्यूज चैनल डिबेट नहीं करेगा। दोस्तों, घनश्याम तिवारी के इस सवाल पर Anjana Om Kashyap तिलमिला गई और उसने कहा, अगर इस पर कोई सबूत दोगे तो मैं इस पर बहस जरूर करूंगी। और यह कहकर घनश्याम तिवारी से बहस करने लगी। दोस्तों, Anjana Om Kashyap का यही जवाब अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसको लेकर सोशल मीडिया यूजर्स तरह तरह की प्रतिक्रिया दे रहे हैं। वहीं इस वीडियो पर बिक्कर सिंह लिखते हैं, जब खुद मौके का गवाह और राज्यपाल सत्यपाल मलिक बोल रहा है और किस सबूत की बात करती हैं अंजना ओम मोदी। वहीं एक और यूजर ने लिखा, अंजना जी आपके पास क्या तथ्य और क्या प्रमाण है कि मोदी जी की डिग्री फर्जी नहीं है? उसका अगर तथ्य और प्रमाण आपके या आज तक के पास है तो हम चार घंटे तक आज तक देखने के लिए तैयार हैं। इसी पर एक और यूजर लिखते हैं, पाखंडी पत्रकार अपनी आत्मा बेच चुकी है, तथ्य ढूंढना पत्रकारिता का काम है, तुम लोग अंदर से अपने ज़मीर को खत्म कर चुके हो, पर भुगतना तो पड़ेगा, तुम लोग भी गद्दार हो। फिलहाल दोस्तों, Anjana Om Kashyap के जवाब को लेकर आप क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें comment बॉक्स में ज़रूर दें और ऐसी ही लेटेस्ट न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।